मेरे घर में जब भी कुछ मीठा खाने का मन होता है और घंटों गैस के पास खड़े रहने का भी मन नहीं करता है, तब मैं बनाती हूँ ये आसान सी पर बहुत ही डिलीशियस custard की recipe. तो ज़रूरी नहीं कि इसमें कुछ ख़ास फल ही हों तभी आप बनाएं, आप मात्र केले से भी और सेब के साथ भी आप बना सकते हैं। तो इसके लिए मैंने डेढ़ लीटर दूध था उसे उबाल लिया है। इसको गाढ़ा बिल्कुल नहीं करने की ज़रूरत है। और ठंडे एक कप दूध में मैंने ये आ, custard पाउडर उसमें डाल के और घोल लिया। ठंडे दूध में ही घोलना है custard पाउडर को। तो डेढ़ लीटर के लिए मैंने चार पाँच बड़े चम्मच custard पाउडर घोल लिए। तो इस तरह से बिल्कुल अच्छे से घोल के और उबलते हुए दूध में हमें इसको चलाते हुए डाल देना है। ध्यान रखें कि इसे चलाना बहुत ज़रूरी है इस टाइम पे, क्योंकि तले में ये लग जाएगा तो फिर इस, इसमें जले का फ्लेवर बहुत ही गंदा आता है। और चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। मैंने ये सर्विंग स्पून से आ, तीन बड़े चम्मच डाले हैं। थोड़ा सा हल्का होगा ये, पर आप अगर ठीक ठाक मीठा खाते हो तो इस सर्विंग स्पून से आप चार या साढ़े चार चम्मच इसमें शक्कर डाल लें। तो ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी अब सही हो गई है, हमें इतना ही गाढ़ा चाहिए था। तो गैस बंद कर लिया है और इसे ठंडा करने को रख देते हैं। और इधर मैंने फ्रूट्स काट लिए हैं। आ, ये तीन चार केला था पका हुआ वो काट लिया मैंने, एप्पल को काट लिया है छोटा छोटा। आप अगर और भी इसमें फ्रूट्स पसंद करते हो तो वो भी डाल लीजिए। तो ये देखिए मैंने custard को ठंडा कर लिया है। ऊपर देखिए मलाई पड़ गई है। और अगर आप गरम गरम पे ही इस पर कोई भी क्लिंग रैप या फिर आ, बटर पेपर अगर इस पर स्टिक चिपका देते आप ये custard के सरफेस पे, तो ये मलाई नहीं जमती। तो ध्यान रखें ये अगर, बट वैसे मिक्स करेंगे तो उसमें मिल भी जाता है, तो कोई नहीं इतना एफर्ट करने की। तो सारे फलों को इसमें मिक्स कर लिया इस तरह से। इसमें ग्रेप्स भी पड़ता है, बहुत अच्छा जाता है। आप बहुत सारे इसमें अनार के दाने भी डाल सकते हैं। तो जो भी फल आप पसंद करते हो वो इसे इसमें डालें। तो इस तरह से देखिए। और ये टूटी फ्रूटी कुछ थे तो वो मैंने डाल दिए। अगर कैन वाली चेरी हो आपके पास वो भी डालिए, बहुत अच्छा टेस्ट आता है थोड़ा। तो ये देखिए बिल्कुल क्रीमी ये custard मेरा तैयार है। तो इसको बोल में थोड़ा सर्व कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर आपको custard की recipe अच्छी लगती है और बाकी सारी मेरे चैनल की और भी recipe हैं वो पसंद आती हों तो चैनल को like share subscribe करना ना भूलिएगा। सब्सक्राइब कर लिया हो तो बेल आइकन को क्लिक ज़रूर करिएगा। तो फिर मिलते हैं आपसे नई recipe के साथ। तब के लिए बाय।